सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। पूज्य गुरु जी की कथा से संतान प्राप्ति का एक बहुत ही सुंदर और सबसे सरल उपाय आपके लिए ढूंढ के लाया हूँ। ये उपाय आप हफ्ते के सातों दिन में से किसी भी दिन कर सकते हैं और साथ ही साथ में किसी भी समय पर कर सकते हैं, या तो सुबह कर सकते हैं या शाम के समय कर सकते हैं। पर यदि आप इस उपाय को महाशिवरात्रि के दिन प्रदोष काल में करोगे तो उसका फल आपको अधिक प्राप्त होगा महाशिवरात्रि के दिन प्रदोष काल में, क्योंकि महाशिवरात्रि के दिन भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था। साथ ही साथ में भोलेनाथ इस पृथ्वी पर भी अवतरित हुए थे, जब भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मदेव ने भोलेनाथ को पृथ्वी पर प्रकट किया था। तो अब आपको क्या करना है इस उपाय में, शिवरात्रि के दिन करोगे तो अधिक फल प्राप्त होगा, नहीं तो फिर आप किसी भी दिन जाकर कर सकते हो। अब आपको इसमें क्या करना है, एक श्रीफल लेना है। इस श्रीफल को लेने के बाद में आपको एक कपड़ा लेना है। कपड़ा आप कोई सा भी ले सकते हो, बस आप काला कपड़ा मत लेना, काला कपड़ा मत लेना। बाकी काले कपड़े के अलावा आप कोई सा भी कपड़ा, कलर का कपड़ा ले सकते हो, पीला ले सकते हो, लाल ले सकते हो, हरा ले सकते हो। पर पीला कपड़ा लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये भगवान कृष्ण का प्रतीक है और भगवान कृष्ण ही विष्णु भगवान है, तो भोलेनाथ के आराध्य भी विष्णु भगवान ही है। तो आपको इतनी चौड़ाई का, जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, इतनी चौड़ाई होनी चाहिए कपड़े की। लंबाई आप कितनी भी रख सकते हो, पर इतनी चौड़ाई का आपको कपड़ा लेना है। अब इस कपड़े को लेकर आपको क्या करना है, कपड़ा और ये श्रीफल आपको मंदिर के अंदर लेके जाना है, भोलेनाथ के शिवलिंग के सम्मुख में बैठकर। वो जो श्रीफल है, उस श्रीफल के ऊपर आपको इस कपड़े को लपेटना है। इस कपड़े को लपेटते जाइए। कपड़े लपेटने के तरीके, कपड़ा एक बार, पांच बार या सात बार लपेटा जा सकता है, पर आप इस कपड़े को सात बार लपेटना और लपेटते समय महादेव का स्मरण करना और साथ ही साथ में आपकी जो मनोकामना है उस मनोकामना को बोलना। सात बार कपड़ा लपेटते समय महादेव का स्मरण करना, भोलेनाथ हर उपाय कर लिया है पर किसी भी उपाय से मुझे सफलता प्राप्त नहीं हो रही है, भोलेनाथ मुझ पे कृपा कीजिए बाबा, मुझे एक संतान की प्राप्ति कराइए भोलेनाथ, बहुत समय से लगी हुई हूँ, हर एक उपाय कर लिया, कुछ त्रुटि हो गई होगी बाबा तो उस त्रुटि को क्षमा करो और इस उपाय को सफल करके मुझे संतान की प्राप्ति करो। जब आप कपड़ा सात बार लपेट लें, यदि कपड़ा बच जाए तो उस कपड़े को काट दीजिए वहीं से या हटा दीजिए, बाकी आपको कपड़ा लपेट देना है। अब लपेटने के बाद में यदि महिला इस उपाय को कर रही है तो महिला फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, जब आपने कपड़ा लपेट दिया, अब उस श्रीफल को भोलेनाथ के शिवलिंग से टच करना है। बस ये जो भोलेनाथ का शिवलिंग है और माता पार्वती का हस्त कमल है, यहाँ पे केवल आपको टच करना है। आपके हाथ में ही नारियल को पकड़ के रखना, छोड़ना मत शिवलिंग पर, बस उसको पकड़ के रखना, टच करके रखना, बाबा से प्रार्थना करना, भोलेनाथ मुझे संतान की सुख देना, संतान की प्राप्ति कराना। और फिर इस नारियल को यहीं शिवलिंग के पास में जब स्पर्श करके हटा दो तो यहीं शिवलिंग के पास में रखना। यदि माताएं बहनें खुद ये उपाय कर रही हैं तो अपना नाम और गोत्र अवश्य बोल दे, जो भी आपका नाम है और जो आपका गोत्र है, जो नाम और गोत्र दोनों बोल दे। और यदि माताएं बहनें नहीं कर सकती इस उपाय को किसी कारणवश, तो उनके पति भी इस उपाय को कर सकते हैं। वे जाए और जब वे इस नारियल को इस जगह पर रखें तो पति अपना नाम और अपनी पत्नी का नाम दोनों का नाम बोल दे और अपना और पत्नी दोनों का गोत्र बोल दे। बाबा से प्रार्थना करके आइए महाशिवरात्रि के दिन की, हे भोलेनाथ मुझे संतान की प्राप्ति कराइए, बाबा आपसे ही उम्मीद है, सारे टेस्ट करा लिए, सब कुछ करा लिए, पर फिर भी मुझे संतान प्राप्त नहीं हो रही है, बाबा कृपा कीजिए और मुझे संतान का सुख दीजिए। यदि मान लीजिए महाशिवरात्रि के दिन आप इस उपाय को नहीं कर पाते तो आप किसी और दिन इस उपाय को करके आ जाइए, बाबा आपकी झोली अवश्य भरेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।